स्वागत है आपका इस नए क्लास में। आर्थिक भूगोल की जो सीरीज चल रही थी, इसी कड़ी में आज के क्लास में हमें समझना है। टॉपिक देख के आप समझ ही गए होंगे, डी व्हिटलिसी के अनुसार विश्व के कृषि प्रदेशों को समझेंगे। ठीक है, जैसा कि हम बार बार कहते आए हैं कि टोटल Geography की सारी चीज़ें, सारे टॉपिक्स को मैं पढ़ाऊँगा, तो उसी को पढ़ाने के क्रम में आर्थिक भूगोल का जो पोर्शन है उसको मैं लेकर के आगे बढ़ रहा हूँ। तो यहाँ पे हमें डी व्हिटलिसी के अनुसार विश्व के कृषि प्रदेशों को समझना है, ठीक ना, कि डी व्हिटलिसी ने विश्व को कितने कृषि प्रदेशों में बांटा था, कृषि प्रदेशों को बांटने का आधार क्या था, ये सारी चीज़ें हम लोग समझेंगे। तो ध्यान से इसको सुनिएगा, ठीक है, और वीडियो पॉज करके या बैक करके आप लिखते भी रहिएगा, अपना नोट्स आप तैयार करते रहिएगा, ठीक है। देखिए, 1936 में 1936 में व्हिटलिसी महोदय ने विश्व को कुल 13 प्रकार के कृषि प्रदेशों में बांटा था, ठीक है, कुल 13 प्रदेशों में बांटा था, ठीक है। कुल कितने प्रदेशों में बांटा था? 13। लेकिन जब व्हिटलिसी ने विश्व के कृषि प्रदेशों को 13 भागों में बांटा, तो 13 भागों में बांटने के इनके कुछ आधार भी थे, ठीक ना। वो आधार जो थे, उन आ, बांटने की जो आधार थे वो 5 थे, ठीक है। कुल 5 आधारों पर पर वर्गीकरण इन्होंने किया था विश्व के कृषि प्रदेशों का, ठीक ना। समझते चलिए, इसको पढ़ते चलिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ इसको शेयर करना नहीं भूलिएगा, है ना। ज्ञान बांटने से दोस्तों बढ़ता है, तो ज्ञान अगर आप दूसरों को दे रहे हैं तो उससे ये नहीं है कि आपका ज्ञान घट जाएगा, नहीं, उसमें बढ़ोतरी ही होगी, ठीक है। तो शेयर भी करना है दोस्तों को, मित्रों को, ताकि आपका भी ज्ञान बढ़े और उनका भी ज्ञान बढ़े, वो भी सीखें, चीज़ों को समझें, ठीक। कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो कुल 5 आधारों पर विश्व के कृषि प्रदेशों का वर्गीकरण उन्होंने किया। वो 5 आधार कौन-कौन से थे, उन 5 आधारों को समझ लेते हैं। तो देखिए, वर्गीकरण करने के जो 5 आधार थे, उनमें जो पहला आधार था वो था फसल तथा पशुधन संबंध। जो पहला आधार था बांटने का वो था फसल और पशुधन संबंध, ठीक है। यानी कि विश्व के किस भाग में फसल भी बोई जाती है, पशु भी रखे जाते हैं।
इनमें आपस में क्या संबंध होते हैं, इसको भी एक आधार माना गया है, ठीक ना, इसको भी एक आधार माना गया है। फसल और पशुधन संबंध को भी आधार बनाते हुए, जैसे दुनिया के बहुत से ऐसे देश हैं, दुनिया के बहुत से ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर खेती के लिए पशुओं की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। जैसे पशुओं का जो खाद है वो खेत में डाला जाता है, खेतों से फसल काट के पशुओं को खिलाया जाता है चारा के रूप में और बाकी चीज़ों के रूप में। कहीं कहीं पर फसल और पशु दोनों साथ में पाले जा रहे हैं, कहीं कहीं पर केवल फसल है केवल पशु हैं। तो एक आधार ये है कि फसल और पशुधन के साथ क्या संबंध है और इस संबंध के आधार पर इनको बांटा गया है। दूसरा जो बांटने का जो दूसरा आधार है, कृषि उत्पादन विधि, ठीक। देखिए दुनिया के विभिन्न क्षेत्रों में, दुनिया के विभिन्न देशों में, विश्व के, है ना, अलग-अलग क्षेत्रों में कृषि उत्पादन की विधियां अलग-अलग हैं। समझिए, ये भी एक आधार बनाया गया है ना। जब तेरह कृषि प्रदेशों को मैं समझाऊंगा तो वहाँ पर बाकी सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। तो इन पांच आधारों को आप ध्यान से समझिए। फसल तथा पशुधन संबंध पहला हो गया ना, फसलों में और पशुधन में क्या संबंध होता है। दुनिया के कुछ हिस्सों में दोनों साथ में पाले जाते हैं। फसलों का जो प्रयोग होता है वो पशुओं के व्यापार में प्रयोग किया जाता है, नहीं तो निर्वाह कृषि के लिए दोनों का साथ में यूज कर लेते हैं। दूसरा है कृषि उत्पादन की विधि, अर्थात कि दुनिया के विभिन्न क्षेत्रों में, विभिन्न हिस्सों में कृषि का जो उत्पादन होता है उसको करने के लिए, है ना, फसल बोने के लिए अलग-अलग विधियों का प्रयोग किया जाता है। कहीं पर ड्राई फार्मिंग हो रही है, कहीं पर ट्रक फार्मिंग हो रही है, कहीं पर सीढ़ीदार खेतों पर जो है फसल बोई जा रही है, कहीं पर उच्च कोटि की मशीनों का प्रयोग किया जा रहा है कृषि करने के लिए। तो ये क्या है, अलग-अलग विधियां हैं। तो इन विधियों के आधार पर भी व्हिटलिसी महोदय ने विश्व के कृषि प्रदेशों को बांटा है। तीसरी बात, तीसरा जो आधार है वो है श्रम, पूंजी और संगठन का। श्रम, पूंजी और संगठन को भी इन्होंने आधार बनाया। दुनिया के विभिन्न हिस्सों में जहाँ पर जनसंख्या का घनत्व बहुत ज़्यादा है, जहाँ बहुत ज़्यादा जनसंख्या निवास करती है, वहाँ श्रम के आधार पर जो है कि खेती की जाती है। जैसे दक्षिण एशिया के बहुत से देश हैं, ठीक, अफ्रीका के देश हैं, तो वहाँ श्रम की कोई कमी नहीं है। तो ऐसी फसलें लगाई जाती हैं जिनमें श्रम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और जो श्रम होता है, जो लेबर होता है, वो सस्ते दाम पर उपलब्ध भी होता है, ठीक है। मुख्यतः बागानी फसलों की श्रेणी में इसमें आती हैं, चावल भी आता है। पूंजी, देखिए पूंजी के आधार पर भी बांटा गया है। आज भी बहुत से ऐसे किसान हैं जो अपनी अच्छी पूंजी लगाते हैं, अच्छे कीटनाशकों का, अच्छे उर्वरकों का प्रयोग करते हैं, अच्छे सीड्स लाते हैं, ठीक है। तो जब लागत लगाएंगे, अच्छी पूंजी लगाएंगे तो फसल अच्छी होगी। इसके अलावा जब पूंजी हमारी लगेगी तो हम जाहिर सी बात है कि कुछ जो टेक्नोलॉजी है उसका भी प्रयोग करेंगे। तो दुनिया के बहुत से हिस्सों में क्या होता है कि अच्छी पूंजी लगाई जाती है खेती में, जैसे विकसित देशों में होता है। जबकि विकासशील देशों में और गरीब देशों में क्या होता है कि फसलों में उतनी पूंजी नहीं लगाई जाती है, जैसे तैसे फसलों का उत्पादन कर लिया जाता है। इसके अलावा संगठन, कृषि को बढ़ावा देने के लिए दुनिया भर में कई संगठन हैं, लोकल स्तर पर भी संगठन होते हैं। तो जहाँ पर कृषि के क्षेत्र में संगठन होते हैं वहाँ पर किसानों को कोई दिक्कत ही नहीं होती है, उनको फसल बेचने में कोई दिक्कत नहीं होती है, पशु रखने में कोई दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। तो दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में संगठन भी कार्य करते हैं, जो मजदूरों को भी उपलब्ध कराते हैं, ठीक है। इन द सेंस कि पूरा कार्य उसको देख रेख करते हैं, उसको संभालते हैं। दुनिया के कई हिस्सों में ये चीज़ें नहीं हैं, तो वहाँ के जो फार्मर हैं, जो किसान हैं, वो सर्वाइव करते हैं। तो उसके आधार पर भी इसको बांटा गया है। चौथा आधार जो, जो चौथा आधार व्हिटलिसी महोदय ने बताया है, ये आधार बताया है कृषि उपयोग की पद्धति का। कृषि उपयोग की पद्धति का आधार इन्होंने बनाया है, ठीक है, कि कृषि का जो उपयोग है, है ना, किस प्रकार से हम उसका उपयोग करते हैं। जैसे कि अगर हम विकसित देशों की बात करें, जैसे अमेरिका की बात करें, तो अमेरिका में जो फसलें होती हैं मुख्यतः, जैसे कि अगर मक्का की बात करें, मक्का वहाँ की मुख्य फसल है, तो मक्का की फसल वो पशुओं को खिलाते हैं। जबकि दुनिया के बाकी हिस्सों में क्या होता है, खुद के खाने के लिए प्रयोग किया जाता है, इंसान खाते हैं। उसी तरीके से जो जितनी भी फसलें हैं, जितने भी उत्पादन हैं, ठीक है, किस प्रकार से उप-, उसका उपयोग किया जाता है, उसको किस प्रकार से कंज्यूम करते हैं, दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरीके से होता है। तो इसको भी आधार बनाया है व्हिटलिसी महोदय ने। इसके अलावा जो पांचवा आधार इन्होंने बनाया है वो है कृषि उपकरण, ठीक, वो आधार है कृषि उपकरण और जनजीवन पद्धति, ठीक है, कृषि उपकरण तथा जनजीवन पद्धति को भी व्हिटलिसी महोदय ने आधार बनाया है, ठीक है, कि दुनिया के विभिन्न हिस्सों में जो कृषि उपकरण हैं कहीं पर बहुत ही ज़्यादा उन्नत हैं, तो उन्नत कृषि उपकरणों से, आधुनिक कृषि उपकरणों से दुनिया के बहुत से हिस्सों में खेती की जाती है, कृषि की जाती है। दुनिया के बहुत से हिस्सों में नहीं की जाती है, तो वो कौन से हिस्से हैं, अगर वहाँ पर उन्नत उपकरण नहीं है तो फिर क्या होता है, फिर किस तरीके से खेती होती है, ये सारा कुछ समझेंगे हम लोग, ठीक। तथा जनजीवन पद्धति, कृषि करते टाइम जो है या जब दुनिया के विभिन्न हिस्सों में जब खेती हो रही है, जब कृषि हो रही है, तो किसानों का जो जीवन है, ठीक है, और उस कृषि की वजह से जो बाकी लोगों का जो जीवन है वो भी प्रभावित होता है, ठीक। जैसे स्थानांतरणशील कृषि करने वाले किसान जो होते हैं काफ़ी निम्न स्तर का जीवन जीते हैं, ठीक। श्रम का ही ज़्यादा प्रयोग करते हैं, मशीनों का कम से कम प्रयोग करते हैं, ठीक है, खुरपी, कुदाल, फावड़ा यही सब का प्रयोग करते हैं, तो खुद ही काम करते हैं खेती में। जबकि जो विकसित देशों के किसान हैं, बड़े बड़े जोत वाले किसान हैं जिनके पास विशाल खेतों का भूखंड है, वो मशीनों के साथ कार्य करते हैं, उनका जीवन अच्छा है, उनकी जीवन पद्धति बहुत अच्छी चल रही है। तो ये भी आधार व्हिटलिसी महोदय ने बनाया विश्व के कृषि प्रदेशों को बांटने का, ठीक है। तो ये पांच पांच आधार उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। इन पांच आधारों को समझने के बाद अब हम व्हिटलिसी महोदय के तेरह कृषि प्रदेशों को देखेंगे बारी बारी से कि किसमें क्या बात कही गई है, ठीक है। तो इसको पहले मिटा लेते हैं। व्हिटलिसी महोदय द्वारा विश्व के जो तेरह कृषि प्रदेश बांटे गए थे, इन तेरह कृषि प्रदेशों को हम लोग बारी बारी से देखेंगे, ठीक है। अभी हम लोगों ने ये देखा कि व्हिटलिसी महोदय ने जब विश्व के तेरह कृषि प्रदेशों को बांटा तो उसको पांच आधारों पे बांटा था। तो उन पांच आधारों को समझने के बाद अब हम ये समझते हैं, ठीक है, कि व्हिटलिसी के वो तेरह प्रदेश कौन-कौन से थे, ठीक ना। तो उन तेरह प्रदेशों को मैंने यहाँ पर नोट डाउन कर लिया है ताकि लिखने में जो समय ज़्यादा लग जाता है वो आपका बचे, ठीक ना। और इसको बारी-बारी से हम समझाते चले जाएंगे और आप इसको धीरे-धीरे नोट करते हुए चले जाएंगे, ठीक है। तो देखिए, जो पहला व्हिटलिसी महोदय का प्रदेश है वह है स्थानांतरणशील पशुचारण कृषि प्रदेश। इसको नोमैडिक है ना, यानी कि खाना बदोशी या घुमक्कड़ चलवासी भी इसको कहते हैं, घुमक्कड़ चलवासी प्रदेश भी इसको कहते हैं। स्थानांतरणशील पशुचारण कृषि प्रदेश दुनिया के ऐसे क्षेत्र, दुनिया के ऐसे क्षेत्र जहां पर पशुपालन तो होता है, वह क्षेत्र पशुपालन क्षेत्र की श्रेणी में आता है, पशुपालन प्रदेश की श्रेणी में आता है, लेकिन वो स्थानांतरणशील है। स्थानांतरणशील का मतलब कि एक स्थान से दूसरे स्थान को वो चले जाते हैं। तो कई सारे पशुओं के साथ मानव समुदाय रहते हैं, एक स्थान पर पशुओं को लेकर के रहते हैं, फिर कुछ समय बाद उस स्थान को छोड़ करके पशुओं को लेके दूसरे स्थान पर चले जाते हैं। जैसे कि अरब के बद्दू लोग, ऐसे ही दुनिया भर के विभिन्न प्रकार की जो जनजातियां होती हैं, जो पशुपालक हैं वो खाना बदोशी जीवन व्यतीत करती हैं। जैसे कि मसाई, मसाई जनजाति भी क्या करती है, पशुओं को पालती है, पशुपालक होती है और अपना स्थान जो है कि लगभग बदलती रहती है। इसके अलावा किर्गिज जनजाति भी है, याकूत जनजाति भी है, ठीक। ये लोग पशुओं को पालते हैं, पशुओं से दूध, दही, मक्खन, मलाई सब निकालते हैं, उनकी मांस का प्रयोग करते हैं, उनके हड्डियों का प्रयोग करते हैं अपने जीवन को चलाने के लिए बस, ठीक। इनका कोई व्यापारिक उद्देश्य होता नहीं है। ऐसे क्षेत्र दुनिया में अरब हैं, मंगोलिया है, चीन के प्रदेश हैं, ठीक, रूस के साइबेरिया प्रदेश के जो क्षेत्र हैं वहाँ पर भी इस प्रकार का, अफ्रीका का जो भूमध्य सागरीय, भूमध्य रेखीय जो प्रदेश अफ्रीका का है वहाँ पर भी इस तरीके के चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये जो दुनिया के क्षेत्र हैं वो स्थानांतरण पशुचारण प्रदेश में, यानी कि नोमैडिक ग्रेजिंग रीजन है ना, यानी कि घुमक्कड़ प्रदेश में आते हैं जो अपने पशुओं के साथ लगातार घूमते रहते हैं। क्लियर। इसके बाद जो दूसरा प्रदेश आता है वो व्यापारिक पशुपालन है। देखिए ये जो प्रदेश था ऊपर वाला, ठीक, ये व्यापारिक नहीं था, व्यापार करने के उद्देश्य से पशुओं को नहीं पाला जा रहा था, अपने जीवन को निर्वाह करने के लिए पशुओं को पाला जा रहा था। लेकिन जो दूसरा प्रदेश व्हिटलिसी महोदय ने बांटा वो व्यापारिक पशुपालन प्रदेश है, कमर्शियल लाइव स्टॉक रीजन या कमर्शियल रैंचिंग रीजन भी इसको बोला जाता है। दुनिया के कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर पशुओं को पाला जाता है, लेकिन उसका उद्देश्य ही ये होता है कि हम व्यापार करेंगे, ठीक। जैसे कि अमेरिका, अमेरिका में बड़े पैमाने पर बड़े-बड़े रैंचों में पशु पाले जाते हैं। न्यूजीलैंड में बड़े-बड़े पैमाने, रैंचों में बड़े पैमाने पर पशु पाले जाते हैं। तो उनका उद्देश्य ही होता है व्यापार करना। ये पशुओं का दूध बेचते हैं, उनके दूध से बने प्रोडक्ट बेचते हैं, पशुओं का मांस बेचते हैं, ठीक है। इन पशुओं में गाय, बैल, भेड़, बकरी, ठीक, सुअर पालन होता है, बहुत सारी चीज़ों का पालन किया जाता है इसमें, ठीक है। मुर्गी पालन भी इसमें शामिल कर लेते हैं लोग। इसके बाद जो तीसरा प्रदेश है वो स्थानांतरणशील कृषि प्रदेश है। अच्छा, व्यापारिक पशुपालन प्रदेश की एक विशेषता समझिए। व्यापारिक पशुपालन प्रदेश में छोटे-छोटे घासों वाला प्रदेश होता है। इस प्रदेश में ये प्रदेश शुष्क और अर्ध शुष्क उष्णकटिबंधीय क्षेत्र की श्रेणी में आता है। इस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा वर्षा होती नहीं है, जलवायु भी फसल होने के अनुकूल होता नहीं है। तो यह प्रदेश पशुपालन के लिए अति उत्तम होता है। वहाँ के लोगों को अवसर मिल जाता है पशुओं पर अपना जीवन चलाने के लिए और उनसे व्यापार करने के लिए। तीसरा प्रदेश है स्थानांतरणशील कृषि प्रदेश, shifting cultivation region. Shifting cultivation region, ठीक है, आर्द्र उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में पाया जाता है। आर्द्र उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में शिफ्टिंग कल्टीवेटर, कल्टीवेशन रीजन है, स्थानांतरणशील कृषि प्रदेश है। यानी कि एक स्थान पर कृषि करने के बाद वहाँ के लोग क्या करते हैं, उस स्थान को बदल देते हैं। एक स्थान पर कृषि करते हैं और कृषि करने के बाद, खेती करने के बाद उस स्थान को छोड़ करके दूसरे स्थान पर चले जाते हैं। करते क्यों हैं ऐसा? इनकी मजबूरी होती है, ठीक है, क्योंकि ये भूमध्य और उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पाए जाते हैं, तापमान बहुत ज़्यादा होता है और बारिश भी बहुत ज़्यादा होती है। तो ये लोग क्या करते हैं, जंगलों को काट करके साफ करके खेती करते हैं वहाँ पे, लेकिन बारिश बहुत ज़्यादा होने की वजह से, तापमान ज़्यादा होने की वजह से घासें फिर बढ़ाती हैं, तो इनको उन घासों को जलाना पड़ता है, फिर से साफ़ करना पड़ता है। तो बार बार जलाने की वजह से क्या होता है कि आ, एक से दो साल में या तीन साल में खेतों, जो मिट्टी होती है खेतों की, वो अनुपजाऊ हो जाती है, उपजाऊ नहीं बच पाती। इसीलिए उनको वो क्षेत्र छोड़ करके फिर क्या करना पड़ता है, दूसरे क्षेत्र में जाना पड़ता है। वहाँ पर फिर वो जंगल को काट कर काटते हैं, साफ़ करते हैं, ठीक। ये पर्यावरण के लिए बड़ा नुकसानदायक साबित होता है। दुनिया के विभिन्न देशों में यह खेती लगभग अब ज़बरदस्ती सरकार, उन विभिन्न देशों की सरकारों के द्वारा बंद करा दी गई है, ठीक ना। ध्यान दीजिएगा, स्थानांतरणशील कृषि को जो है कि भारत में झूम कृषि के नाम से जाना जाता है, है ना। इसी को भारत में क्या कहते हैं, झूम के नाम से जानते हैं, झूम कृषि के नाम से जानते हैं। दुनिया के विभिन्न हिस्सों में इसको अलग-अलग नाम से जाना, जाना जाता है। तो जब कृषि के प्रकार हम लोग पढ़ेंगे कि कृषि के कौन-कौन से प्रकार होते हैं, कृषि की पद्धतियाँ क्या होती हैं, तो उसमें इसको हम लोग डिटेल में समझ लेते हैं। यहाँ हमारा मुख्य मेन उद्देश्य है व्हिटलिसी के कृषि प्रदेशों को समझना। उसके बाद जो चौथा प्रदेश है वो प्रारंभिक अस्थायी कृषि प्रदेश है। प्रारंभिक, ठीक ना, रूडिमेंट्री सेडिमेंट्री एग्रीकल्चर रीजन, यानी कि प्रारंभिक समय में जब मानवों ने शुरू शुरू में खेती करना शुरू किया था तो किस प्रकार से लोग कृषि किया करते थे, ठीक है। तो छोटे-छोटे जोत वाले किसान थे, छोटे-छोटे खेतों में कृषि किया करते थे। प्रारंभिक तरीके से यंत्रों का कोई उपयोग नहीं होता था, श्रम का बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता था। तो ऐसे क्षेत्र अफ्रीका में, एशिया में, आज भी भारत के कई क्षेत्रों में आज भी है ना, जहाँ पर गरीबी बहुत ज़्यादा है वहाँ पर देखने को ये रीजन मिल जाता है। पांचवा है चावल प्रधान गहन निर्वहन कृषि प्रदेश, ऐसा प्रदेश जहाँ बहुत बड़ी मात्रा में चावल बोया जाता है। इन प्रदेशों की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि यहाँ जनसंख्या घनत्व बहुत ज़्यादा होता है, श्रम आसानी से मिल जाता है और सस्ते में मिल जाता है, यानी कि लेबर यानी कि मजदूर बहुत सस्ते में मिल जाते हैं। इसलिए यह प्रदेश जो है कि चावल निर्-, गहन निर्-, गहन निर्वहन का मतलब कि सबसे ज़्यादा मेन जो प्रधान फसल यहाँ की है वो चावल होता है। इसके अलावा अन्य फसलें भी बोई जाती हैं, लेकिन मुख्य रूप से चावल की खेती की जाती है। दक्षिण एशिया के बहुत से देश हैं जो इस क्षेत्र में आते हैं, ठीक है, जैसे इंडोनेशिया, थाईलैंड, मलेशिया, भारत, ठीक, ये सब के सब देश किसमें आते हैं, चावल प्रधान गहन निर्वहन कृषि प्रदेश में आते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे प्रदेश हैं जो चावल विहीन हैं, मतलब कि चावल से मतलब नहीं है, सभी फसलें यहाँ बोई जाती हैं, कोई किसी एक फसल की प्रधानता इस क्षेत्र में होती नहीं है। तो इस क्षेत्र को intensive subsistence non rice agri region बोला जाता है, ठीक है। चावल विहीन गहन निर्वहन कृषि प्रदेश, intensive Subsistence non rice agriculture, non rice producing agriculture region, ठीक। यहाँ सभी फसलें होती हैं, चावल मुख्य नहीं है, लेकिन जो पांचवा प्रदेश है व्हिटलिसी का, चावल प्रधान गहन निर्वहन कृषि प्रदेश, यानी कि इसमें चावल प्रधान जो है कि कृषि प्रदेश होते हैं। और गहन निर्वहन है, गहन गहन का मतलब क्या होता है वो भी समझ लीजिए। गहन का मतलब कि कभी यहाँ के खेत खाली नहीं होते, ऐसे लोगों के खेत कभी खाली नहीं होते। एक फसल काटा नहीं कि दूसरा फसल फिर लगा दिया, ठीक। एक क्रॉप की हार्वेस्टिंग जैसे ही करते हैं वैसे ही दूसरी फसल लगा देते हैं, तो साल भर खेत जो है लोगों का बिजी रहता है। और निर्वहन कृषि है, निर्वहन का मतलब कि व्यापार के उद्देश्य से नहीं कृषि हो रही है, सिर्फ अपने जीवन जीने के लिए, जीवन अपने खाने का ना, मतलब कि जैसे कोई फसल बोए, जैसे मान लीजिए कि आ, कोई किसान है वो गेहूं बोया, तो वो जो किसान गेहूं बोया उस गेहूं को खुद खाने के लिए, अपने परिवार को खिलाने के लिए बोया, और उतना ही बोया जितना उसका साल भर का काम चल जाए, उस एक सीजन का काम चल जाए उसका। तो ये होते हैं निर्वहन कृषि, ठीक ना। निर्वहन का मतलब होता है कि व्यापार उसको बेचने के लिए वो नहीं बोता है। और चावल विहीन गहन के निर्वहन में चावल सभी फसलें बोता है, चावल नहीं उसमें होता, वो भी निर्वहन के लिए होता है, यानी कि बेचने के लिए नहीं, सिर्फ खुद के खाने के लिए होता है। इसके बाद छठवां जो कृषि प्रदेश वो है व्यापारिक बागायती कृषि प्रदेश, कमर्शियल प्लांटेशन एग्री रीजन, बागानों वाला कृषि प्रदेश, ऐसे प्रदेश जहाँ पर बागानों के द्वारा कृषि की जाती है, जैसे कि रबड़ के बागान, चाय के बागान, गन्ना, ठीक, कपास, नारंगी, ये सब फल वगैरह वाली जो बातें हैं और मसालों वगैरह जो बागान पाए जाते हैं वो व्यापारिक, हाँ व्यापारिक स्तर उसका होना चाहिए, है ना, कमर्शियल है वो, व्यापारिक है, ठीक। दुनिया के विभिन्न हिस्सों में पाए जाते हैं, ब्राज़ील में पाया जाता है, जैसे कहवा का बागान हो गया, भारत में आसाम के चाय बागान, दार्जिलिंग के चाय बागान, ठीक, केरल में रबड़, कर्नाटक में काफ़ी, कहवा, बाकी सारी चीज़। तो बागानी बागाती कृषि प्रदेश दुनिया के विभिन्न हिस्सों में पाए जाते हैं, इस तरीके से चीन में भी पाए जाते हैं, ठीक। आठवां है भूमध्य सागरीय कृषि प्रदेश, यानी कि मेडिटेरेनियन एग्रीकल्चर रीजन। भूमध्य सागरीय कृषि प्रदेश की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इस प्रदेश में फल की सब्जी की मात्रा ज़्यादा होती है और ज़्यादा से ज़्यादा फल बोए जाते हैं। जैसे कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया इस प्रदेश में सबसे ज़्यादा फल उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। मध्य चिली है ना, भूमध्य सागरीय प्रदेश, फिजिकल ज्योग्राफी वाले आप सेक्शन में जाएंगे तो भूमध्य सागरीय प्रदेश किसे कहते हैं ना, जब प्रदेशों को वहाँ बांटा गया है जलवायु के आधार पे, तो वही जलवायु के आधार वाला ही भूमध्य सागरीय प्रदेश है। ऐसा मत समझिएगा कि सिर्फ भूमध्य सागर के पास का प्रदेश, नहीं, भूमध्य सागरीय कृषि प्रदेश है। ऐसे प्रदेश जो भूमध्य सागरीय तुल्य हैं, जिसमें चिली, कैलिफोर्निया वगैरह देश भी, जगह भी आते हैं, क्षेत्र आता है उसका, ठीक। तो इन क्षेत्रों में क्या होता है कि केला बोया जाता है, अंगूर बोया जाता है, जैतून बोया जाता है, ठीक, ऐसे रसदार फलों के लिए विख्यात है। एक ध्यान दीजिएगा, रसदार फलों के लिए ये प्रदेश विख्यात होता है, प्रसिद्ध होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर शीतकाल में बारिश होती है, शीतकाल में वर्षा होती है और जो ग्रीष्म काल है वो शुष्क रहता है। तो शीतकाल में वर्षा होती है, ग्रीष्मकाल शुष्क रहता है, तो रसीले फल, रसदार फल पाए जाते हैं। जो नौवां प्रदेश है वो है व्यापारिक अन्न उत्पादक कृषि पर। देखिए अब ये व्यापारिक है, अनाज का उत्पादन तो यहाँ भी हो रहा था, लेकिन ये क्या था, निर्वाहक था। तो कुछ ऐसे क्षेत्र दुनिया के हैं जहाँ पर निर्वहन खेती होती है, लेकिन व्यापारिक अन्न उत्पादक कृषि, इन खेतों की विशेषता क्या है, इस प्रदेश की विशेषता ये है कि बड़े-बड़े खेत होते हैं, विशाल भूखंड कई एकड़ में होते हैं और मॉडर्न एग्रीकल्चर इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ किए जाते हैं, यानी कि उन्नत उपकरण, उन्नत टेक्नोलॉजी के भारी भारी मशीनों से खेती होती है। यहाँ पर श्रम बहुत ज़्यादा नहीं लगता, जबकि इस क्षेत्र में क्या है, श्रम बहुत ज़्यादा लगता है, किसानों के खेत बहुत छोटे-छोटे होते हैं, धन श्रम सबका, समय का सबका नुकसान इसमें होता है, जबकि इसमें धन भी बचता है, समय भी बचता है, श्रम भी बचता है, खेती जल्दी होती है, एकदम आराम से होती है। ठीक, यहाँ पर किसानों का जो, लोगों का जो जीवन स्तर है वो निम्न कोटि का होता है, लेकिन यहाँ पर जो किसानों का जीवन स्तर है वो उच्च कोटि का होता है। ये जो कृषि आपको देखने को मिलती है ये विकासशील देशों में, पिछड़े देशों में देखने को मिलती है, जबकि ये जो व्यापारिक अनुत्पादक कृषि आपको देखने को मिलती है ये विकसित देशों में, अमीर देशों में देखने को मिलती है। बहुत बड़ा डिफरेंस है, समझिएगा इस बात को। दुनिया के ऐसे देश जो विकसित देश हैं, आप समझ लीजिए, उन देशों में व्यापारिक अनुत्पादक प्रदेश पाए जाते हैं। दसवां जो प्रदेश है वो है व्यापारिक कृषि एवं पशुपालन प्रदेश। यहाँ पर कृषि भी हो रही है, उद्देश्य क्या है, व्यापार करने का। पशुपालन भी हो रहा है, लेकिन उद्देश्य क्या है, व्यापार करने का। जैसे नीदरलैंड, न्यूजीलैंड, ठीक, आदि देशों में क्या होता है, अमेरिका में, ठीक, कृषि भी हो रहा है, पशुपालन भी हो रहा है, व्यापार करने के उद्देश्य से। जो ग्यारहवां प्रदेश है वो निर्वाहक अन्न और पशुपालन कृषि प्रदेश। ऐसा पशुपालन कृषि प्रदेश और अन्न कृषि प्रदेश जो निर्वाहक है, समझिएगा। ऐसे गांव में आज देखने को मिलता है, लोग क्या करते हैं, कुछ फसलें लगा देते हैं, दो चार ठो पशु रख लेते हैं, पशुओं का दूध दही खाते हैं, फसलों को खाते हैं, तो वो निर्वाहक हो गया, व्यापार का कोई उद्देश्य नहीं होता। यहाँ पर क्या होता है, व्यापारिक कृषि एवं पशुपालन प्रदेश में कि पशु भी रख रहे हैं व्यापार के उद्देश्य के लिए, कृषि भी कर रहे हैं व्यापार के उद्देश्य के लिए, तो दोनों चीज़ें उसमें होती हैं। जो बारहवां प्रदेश है इनका व्यापारिक दूध उत्पादन प्रदेश है, ठीक ना, डेयरी फार्मिंग रीजन। अमेरिका में, न्यूजीलैंड में, नीदरलैंड में, पोलैंड में, भारत में, ठीक, दूध का जो प्रोडक्शन होता है, पशुपालन इसीलिए पशुपालन होता है ताकि हम उनके दूध का व्यापार कर सकें। तो दुनिया के कुछ ऐसे भी क्षेत्र हैं, ठीक।
उसके बाद देखिए ये सारी चीज़ें हम लोग बस व्हिटलिसी के कृषि प्रदेश को समझ रहे हैं, समझिएगा जो तेरह प्रकार से व्हिटलिसी ने बांटा हुआ है, हम लोग बस उसको देख रहे हैं। इसके अलावा जब हम अलग-अलग चीज़ों को पढ़ेंगे, हालांकि हमने पढ़ा चुका है ये चीज़, है ना, दूध उत्पादन, चावल उत्पादन, गेहूं उत्पादन, कपास उत्पादन, गन्ना उत्पादन, ये सारी चीज़ हम पढ़ा चुके हैं। प्लेलिस्ट में जाइएगा, चेक करिएगा उसको, आर्थिक भूगोल के, है ना, किसी पहले चैप्टर में होगा, है ना, तीसरे चौथे चैप्टर में होगा, आपको मिल जाएगा वहाँ पे। तो आ, सारी चीज़ आपको मिल जाएगी, आप वहाँ से पढ़िएगा उसको, मैं पढ़ा चुका हूँ। तो यहाँ पे हम बस व्हिटलिसी के कृषि प्रदेशों को समझेंगे कि इसका मतलब क्या होता है और क्या है ये चीज़। इसके अलावा जो तेरहवां है लास्ट, वो है बागाती कृषि प्रदेश। कंफ्यूज नहीं होना है, इसके पहले मैंने बताया था व्यापारिक बागाती कृषि प्रदेश, लेकिन इसमें क्या है, तो इसमें एक चीज़ क्या है, ये स्पेशलाइज्ड है, ठीक ना, स्पेशलाइज्ड है यानी कि विशेष है, विशेषीकृत बागाती कृषि प्रदेश, प्लांट है ना, स्पेशलाइज्ड प्लांटेशन क्रॉप रीजन, यानी कि ऐसे बागान जो कुछ विशेष फसलों के ही होते हैं। दुनिया में ऐसे भी कृषि प्रदेश हैं जहाँ पर कुछ विशेष फसलें ही सिर्फ लगाई जाती हैं। जैसे अभी हमने बताया असम का चाय बागान, उन बागानों के अलावा और कुछ लगा, चाय के अलावा और कुछ उसमें लगाया ही नहीं जाता है। ब्राज़ील में कहवा के बागान, कहवा के अलावा और दूसरी फसल वहाँ लगाई ही नहीं जाती है। तो ये किस में आएगा, तेरहवें कृषि प्रदेश में प्लांटेशन क्रॉप रीजन में आएगा। तो उम्मीद है कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, कौन-कौन से प्रदेश हैं। हमने सिर्फ उन प्रदेशों को देखा, उनके बारे में जानकारी ली। आर्थिक भूगोल में बाकी सारी चीज़ें डिटेल में हम लोग सब कुछ पूरा पढ़ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगा, ठीक। तो चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि जब जैसे ही नई वीडियो पहुंचे आप तक, आप उसको देख लें, आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए, ठीक ना। सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि हमें भी थोड़ा सा अच्छा लगे, ये लगे कि हाँ भाई आप हमारा सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। हमने फिर से बताया कि किसी भी ऐप का सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है आपको, चाहे आपकी यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम हो, चाहे आपके किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, कुछ भी हो, नेट हो, पीजीटी हो, जेआरएफ हो, असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम आपको देना हो, टीजीटी का एग्ज़ाम आपको देना हो, भूगोल से संबंधित सारे टॉपिक्स यहाँ मैं क्लियर कराऊंगा। क्रैश कोर्स भी मैं इस पर लाऊंगा, है ना। तो यूट्यूब से देखिए, देख करके आराम से पढ़िए, पैसे के चक्कर में नहीं पढ़ना है, ऐप के चक्कर में नहीं पढ़ना है, नहीं तो लुटा जाएंगे आप, कोई मतलब उसका नहीं निकलेगा। थोड़ा सा रेगुलर डेडिकेटेड होकर के आप सारी वीडियोस देखेंगे, लगातार पढ़ते रहेंगे, तो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होने वाला है ये, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले क्लास में।